Hello friends, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आप लोग के लिए लेकर आई हूँ किस तरह से आप नॉनवेज फूड को Microwave में Reheat कर सकते हैं। non veg food भी टू टाइप से बनाते हैं, एक ग्रेवी वाले होते हैं और एक ड्राई वाले होते हैं। तो आज ड्राई वाले non veg food को ही मैं आप लोगों को Microwave में Reheat करना सिखाऊंगी। ड्राई non veg food जैसे कि चिकन टिक्का हो गए, फ़िश टिक्का है, तंदूरी चिकन है, इन सारे फूड को आज मैं Microwave में आप लोगों को Reheat करना सिखा दूँगी और इस तरह से कुछ टिप्स दिखाऊँगी जिससे कि आपका जो फूड होता है, जो ड्राई वाले फ्रूट्स होते हैं वो बाहर से तो क्रंची रहेंगे, साथ में अंदर से सॉफ्ट और अच्छी तरह से गर्म हो जाएंगे। तो चलिए चलते हैं सबसे पहले Microwave की तरफ। तो यहाँ पर मैंने Microwave है और यहाँ पे सबसे पहले हम रखेंगे हाई रैक, उसके बाद यहाँ पर हम मोड सेट करेंगे। तो यहाँ पर मैं Microwave का ग्रिल मोड सेट कर दिया है। तो अब मैं इसका टाइम सेट करूँगी। तो पाँच मिनट का टाइम हम इसमें सेट करते हैं और पाँच मिनट के लिए हमें अपने Microwave को खाली ऑन करके छोड़ देना रहता है, जिससे कि जो हमारा Microwave है अच्छी तरह से गर्म हो जाता है। आपको ध्यान रखना है कि आपका पहले Microwave गर्म हो जाए, उसी के बाद आप इसमें कोई भी फूड रखिएगा, तभी वो अच्छी तरह से गर्म हो जाता है, साथ में वो चुई नहीं रहता है, क्रंची बना रहता है। तो जब तक हमारा Microwave गर्म होता है, यहाँ पर मैंने ले लिया है एक बेकिंग ट्रे, उसमें मैं रख रख देती हूँ फ़िश टिक्का को, क्योंकि आज मैं आप लोगों को यहाँ पर फ़िश टिक्का को ही Reheat करना सिखा रही हूँ। जिस तरह से मैं यहाँ पर फ़िश टिक्का को Reheat कर रही हूँ, सेम मेथड को फॉलो करके आप तंदूरी चिकन, चिकन टिक्का, प्रॉन वगैरह अदर्स non veg food को भी इसी तरह से Reheat कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है फ़िश टिक्का और यहाँ पर मैंने नीचे थोड़ा सा ऑयल लगा दिया था। और इसी तरह से सेम मेथड फॉलो करके आप otg में भी आप non veg food को गर्म कर सकते हैं यदि आपके पास Microwave नहीं है। तो जिस तरह से मैं इसे आज Microwave में गर्म करूँगी, आप सेम मेथड को फॉलो करके इसे otg में भी गर्म कर सकते हैं। तो अब देखिए फ्रेंड्स, पाँच मिनट हो चुके हैं, हमारा Microwave गर्म हो चुका है। तो अब हम रख देते हैं अपने फ़िश टिक्का के ट्रे को। ध्यान रखिएगा यहाँ पर थोड़ा सा टाइम लेफ्ट रहेगा, उसके पहले ही आप डोर को खोल लीजिएगा, जिससे कि हमें टाइम मतलब फिर से हमें मोड सेट नहीं करना पड़ेगा। अब मैंने यहाँ पे स्टार्ट के बटन को टैप किया और अब इस बीच वाली बटन से मैं पाँच मिनट का टाइम और, और बढ़ा देती हूँ। पाँच मिनट में हमारी जो फ़िश टिक्का है बहुत ही अच्छी तरह से गर्म हो जाएगी, बाहर से एकदम क्रंची बनी रहेगी और अंदर से सॉफ्ट रहेगी। सेम मेथड को फॉलो करके आप ध्यान रखिएगा, तंदूरी चिकन, चिकन टिक्का, जो भी ड्राई चीज़ें हैं आप उनको Reheat कर सकते हैं। इससे इसका जो फ्लेवर होता है वो भी बना रहता है और आपको ऐसा खाने में बिल्कुल भी नहीं लगेगा कि आपने इसको Reheat करके खाया है, क्योंकि जब इसे Microwave में हम इसे ग्रिल मोड पर गर्म करते हैं तो एकदम इस तरह से ही गर्म होता है कि बिल्कुल हमने अभी इसे कुक किया है।
आपको यहाँ पर माइक्रो मोड में खाने को गर्म नहीं करना है। जो भी ड्राई चीज़ें होती हैं उन्हें Microwave में माइक्रो मोड पे गर्म ना करके आप उसे ग्रिल मोड पर गर्म करेंगे तो अच्छी तरह से गर्म भी हो जाएगा, साथ में उसका क्रंचीपन भी बना रहेगा। तो ये देखिए पाँच मिनट हो चुके थे और हमारी फ़िश अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है। आप देख सकते हैं कितनी अच्छी तरह से गर्म हुई है। इसको देखने पे बिल्कुल भी नहीं लग रहा है कि इसे हमने Reheat किया हुआ है। ये इसी तरह से दिख रही है जैसे कि मैंने हमने इसे अभी कुक किया है। तो आपको आज के मेरे वीडियो कैसे लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये बहुत ही अच्छी तरह से गर्म हो चुकी है, छूने में भी बहुत ही ज़्यादा गर्म थी। तो इस तरह से आप किसी भी Food को, non veg food को अपने Microwave में गर्म कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं तक था। जब मिलती हूँ मैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो पर, जब तक के लिए bye, thank you so much.